जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद CompetitionCommunity के इस प्रश्न विश्लेषण सत्र में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी एक युद्ध स्तर पर कर रहे होंगे। छात्रों, ये प्रश्न विश्लेषण सत्र सुनते ही ये लगा होगा कि आखिर ये सत्र है क्या। दरअसल छात्रों, कुछ नहीं, इसमें समझने वाली बात यह है कि जितने भी वनडे एग्जाम अभी हो रहे हैं उनके जो संभावित उत्तर हैं, जो परीक्षा अभी जितने छात्र दिए हुए हैं वो इससे संभावित उत्तर देख सकते हैं और उसके कुछ डिटेल भी आप इसके साथ देख सकते हैं। और याद रखिएगा साथियों कि अधिकतर दिखता हूँ मैं आपको प्रश्न कराते हुए, तो प्रश्न कराने का उद्देश्य ही यही है। दरअसल बात अगर कहें तो कुछ इस प्रकार से है कि वर्तमान स्थिति में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसकी प्रकृति कैसी है वो जानना हमारे लिए, अगर हम प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो वो बहुत ही अनिवार्य है, है ना। और साथ ही याद रखना है छात्रों कि जो exam hall, exam, exam hall में जब हम बैठते हैं दरअसल तो हमें उसका प्रेशर हैंडल करना भी आना चाहिए। दरअसल बात इस प्रकार की है कि जैसे कि मान के चलिए कि हम कोई किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका यूपीएससी हो, किसी स्टेट का पीसीएस हो, पीसीएस, पीएससी हो, तो उसकी जब हम तैयारी कर रहे हैं तो साथ ही हमें जो छोटे-छोटे एग्ज़ाम, छोटे-छोटे से तात्पर्य यह है कि कोई एग्ज़ाम छोटा-मोटा नहीं होता, याद रखना है जितने भी एग्ज़ाम होते हैं वो हमें दिलाते रहना चाहिए। अब वो दिलाने का आशय क्या है, उद्देश्य क्या है हमारा, उस दिलाने का, उस परीक्षा को दिलाने का उद्देश्य क्या होना चाहिए। तो कुछ इस प्रकार से उद्देश्य रखिए छात्रों कि जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जितने भी प्रश्न अभी वर्तमान में पूछे जा रहे हैं, तो उन प्रश्नों का हमें विश्लेषण बहुत ही अनिवार्य है, ताकि ये पता चले कि पाँच साल पहले क्या पूछा जाता था, दस साल पहले क्या पूछा जाता था और वर्तमान की स्थिति क्या है प्रश्न के पूछने के नज़रिए, नज़रिए का, है ना। तो इस प्रकार से हम इन तथ्यों को याद रखते हैं। चलो अगर इसे आसान भाषा में कुछ इस प्रकार से समझें कि मान के चलो कि अभी वर्तमान स्थिति के अनुसार बताता हूँ कि आईपीएल देख रहे हैं आप, है ना। आईपीएल जो है, आज जो नहीं देखता होगा उसके लिए क्षमा चाहूँगा, आईपीएल देख रहे हैं अधिकतर लोग, ठीक है, और नहीं देख रहे होंगे तो दिख जाता होगा, बहुत ही काफ़ी लंबा सत्र है इस बार का आईपीएल का। तो उसमें कुछ इस प्रकार है साथियों कि उसमें खिलाड़ी होते हैं, ठीक। अब खिलाड़ी जो है वो दो प्रकार के दिखेंगे, दरअसल है तो बहुत प्रकार के, लेकिन दो प्रकार में अधिकतर क्या होता है, फोकस होता है। एक बैट्समैन जिसको बैटर कहा जाता है, है ना, करंट के अकॉर्डिंग अगर याद रखें तो बैटर कहा जाता है उन्हें, कहा जाने लग गए हैं आप, है ना, आईसीसी के द्वारा। और आपका बॉलर, तो बैटर जो है वो बैटिंग करता है। अब बैटर के उद्देश्य से हम समझते हैं, ठीक है। अब जो समझ रहा होगा वो बेहतर तरीके से समझ सकता है, और अगर आप किसी किसी दूसरे खेल के प्रति रुचि रखते हैं तो आप उस उद्देश्य से भी इसे समझ सकते हैं। ठीक है, अब देखिए वापस आते हैं हम। अब बैटर जो है उसके पास बहुत टाइप के बॉल आएंगे। ठीक है, जैसे कि बॉलर जो है कभी उसको ओवर पिच बॉल फेंकेगा, कभी उसको गुड लेंथ बॉल फेंकेगा, कभी उसको बाउंसर फेंकेगा, लेकिन बैटर जो है वो उसको खेलेगा तो ना। तो यही आशा है छात्रों कि परीक्षा देने का उद्देश्य जो है हमारा यही होना चाहिए कि चाहे कोई सा भी एग्ज़ाम हो, हमें उसमें बैठ के अपना आकलन करना है कि हम जो गहन अध्ययन जिस विषय का कर रहे हैं उसके प्रश्न हम बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे हैं, और नहीं बना पा रहे हैं तो क्यों नहीं बना पा रहे हैं, है ना। आशा करता हूं कि आपको कुछ थोड़ा समझ में आया होगा। चलिए अब यहाँ हमारा मुद्दा क्या है, देख रहे हैं आप छत्तीसगढ़ व्यापम द्वारा जो है पटवारी 2022 जो कि संडे को हुआ है और 24 अप्रैल 2022 को ये परीक्षा हुआ है। ठीक है, उसके संभावित प्रश्न जो है आज इस श्रृंखला में हम देखने वाले हैं। ठीक ठीक है, तो ज्यादा समय ना लेते हुए आइए इस सत्र को प्रारंभ करते हैं। आइए छात्रों, यहां दिखा रहा है पहला प्रश्न आपका जो कि सेट डी के अंतर्गत है। कौन सा है आपका सेट डी? ठीक है, सेट क्या है, डी है आपका। ठीक है, तो छात्र जो है इसके मतलब क्रम पे कोई बात ना हो करके मैंने बता दिया। और ये प्रश्न है आपका प्रश्न पत्र के अनुसार छियासी नंबर। ठीक है, एटी सिक्स क्वेश्चन है। ठीक, यहाँ इंग्लिश मीडियम में भी है और आपका हिंदी मीडियम में। तो आइए पढ़ते हैं इसे। नमामि गंगे परियोजना का संबंध है, याद रखिएगा छात्रों, गंगा नदी की सफाई से जो रिलेटेड जितने भी क्या बोलते हैं आपके तथ्य हैं वो इस नमामि गंगे परियोजना के तहत शामिल है। तो आइए देखते हैं, गंगा नदी को प्रदूषण के प्रभाव से कम करना बिल्कुल सही है। मिट्टी को उपजाऊपन प्रदान कर कृषि को योग्य बनाना, ये जो है तथ्य सही नहीं हो सकता, मतलब नहीं है, है ना। ये संभावित प्रश्न है, अब सॉरी संभावित जो है इसके उत्तर है। तो यह सुंदरवन डेल्टा पर स्थित है, बिल्कुल नहीं, बताया मैंने कि यह गंगा नदी के पूरे क्षेत्र में आपका कार्यरत है। उपयुक्त सभी, ये तो हो ही नहीं सकता। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर जो है इसका आपका संभावित आंसर क्या हो सकता है आपका? ये चेंज कैसे हो गया भाई, नाराज हो जाते हैं बोर्ड महोदय मेरे से। ठीक है, तो आपका संभावित आंसर होगा, आप कुछ इस प्रकार इसे देख सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए यहाँ जो है इसकी डिटेल है। देखिए 2014 में ये नमामि गंगे परियोजना जो है प्रारंभ हुआ, केंद्र सरकार की योजना है ये, और याद रखिएगा विश्व बैंक द्वारा इसे 300 करोड़ का अनुदान प्राप्त है। ठीक है, 300 करोड़ रुपए का इसे अनुदान प्राप्त है। ठीक है, उसके साथ देखिए सरकार द्वारा परियोजना की शुरुआत गंगा नदी प्रदूषण को कम करने, तथा गंगा नदी के पुनर्जीवन करने का उद्देश्य है। ठीक है, वर्तमान में जो है कोविड नाइन्टीन के समय गंगा नदी बहुत ही आपका शीतल हो गई थी, शुद्ध हो गई थी, लेकिन वर्तमान स्थिति फिर जैसे हो गई है। तो इस प्रकार से इसे याद रखना है। और इसे कौन करता है आपका? केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय द्वारा। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं। ठीक है, तो ये परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं जो आगे आने वाली परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न है हमारा दो, दूसरा, राष्ट्रीय परिवहन गृह सर्वेक्षण पांच, ओके, गृह सर्वेक्षण पांच 2019-20 के अनुसार भारत के राष्ट्रीय स्तर से कम कितने राज्य भोजन पकाने के लिए शुद्ध ईंधन का उपयोग करते हैं? तो इसका अनुमानित प्रश्न जो है ये माना गया है, लेकिन व्यापम क्या प्रश्न उत्तर लेता है उसमें हमें गौर रखना है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? सी। आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न है हमारा तीसरा, मूल कर्तव्यों के संदर्भ में क्या सुमेलित है? ओके, भारतीय संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का परीक्षण परीक्षण करना, ठीक है, बिल्कुल सही है। ठीक है, उसके बाद याद रखना है प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना, ये भी बिल्कुल सही है। पर्यावरण संरक्षण करना, याद रखिएगा साथियों कि पर्यावरण संरक्षण जो है वो आपका DPSP, DPSP directive principle of state policy, जिसे आपका राज्य के नीति निदेशक तत्व कहते हैं हिंदी में, तो वो है उसके तहत आर्टिकल 48 ए के अंतर्गत यह आता है। ठीक, तो याद रखिएगा ये तो नहीं होगा, ठीक, इसे हम नहीं लेंगे। सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना, ये बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वन, टू और आपका फोर। दिख रहा है कहीं पास? ये दिखाई दे रहा है, ठीक है, फोर वन टू। तो प्रेफरेंस भी देखिए इस प्रकार से दिया है, प्रिफरेबल क्वेश्चन है, तो इस प्रकार के भी जो है प्रैक्टिस करना हमारे लिए अनिवार्य है, ताकि हम जो है आपका प्रश्न में घूमे ना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है, दंत क्षय प्रारंभ होता है जबकि मुंह का पीएच अपेक्षाकृत निम्न होता है। याद रखिएगा जब दंत का जो है आपका मुंह का जो पीएच वैल्यू जो है आपका अपेक्षाकृत जो है कम हो जाता है, कितना कम हो जाता है? 5.5, तो बहुत सारी जो है दंत क्षय रोग से मनुष्य जो है प्रभावित होता है। उसी प्रकार विटामिन ए से भी बहुत सारे जो है आपका मुख के रोग होते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से भी जो है आपका कमी मतलब बहुत सारे मुख के रोग होते हैं। और आपका विटामिन सी जो मसूड़ों के से संबंधित जितने भी बीमारियां होती हैं मुंह से रिलेटेड, तो वो आपका क्या बोलते हैं विटामिन सी की कमी से होती है। ठीक है, तो याद रखिएगा साथियों, जब प्रश्न श्रृंखला जो चल रही है हमारी यूट्यूब चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें कि सारे टॉपिक वाइज जो है क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, उसमें सारे प्रश्न ये आपको देखने मिलेंगे। ठीक है, और मैंने विगत जो पिछला वीडियो जो है अपलोड करा है आपका CompetitionCommunity जो, जो आपका वीडियो अपलोड किया है लास्ट वाला, उससे भी जो क्वेश्चन मैंने करवाया था वो डायरेक्ट पूछा गया है, आगे आपको स्लाइड में देखने को मिलेगा। आइए आगे बढ़ते हैं।
अगला है, सही क्या है? जब आपात उद्घोषणा प्रवर्तन में है तो ओके, मौलिक अधिकार अनुच्छेद 20 जो कि आपका है गिरफ्तारी संरक्षण, और 21 को मतलब आपका प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता जो है छोड़कर स्वतः बाकी निलंबित हो जाते हैं, बिल्कुल सही है। ठीक है, राष्ट्रपति एक आदेश द्वारा मौलिक अधिकारों को अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर निलंबित करता है। ठीक है, ऐसा नहीं है, वो स्वतः ही आपका निलंबित हो जाता है। तो इसका संभावित आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन ए, एक सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के विषय में सही क्या है? ओके, देखते हैं। मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, बिल्कुल सही है। मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, ये भी सही है। ये बिल्कुल जो है राष्ट्र राष्ट्रीय एनसीआर वाला क्षेत्र से प्रश्न हमेशा देखने को मिलता है। तो एनसीआर का जो पोर्शन है, ताकि वो <clears throat> चाहे वो आपका एनसीआर का क्षेत्र कहाँ कहाँ तक के फैला है, यूपी हो गया आपका, राजस्थान अलवर वाला क्षेत्र जो है आपका, यूपी का आपका बागपत वाला क्षेत्र, तो ऐसे जो है भौगोलिक दृष्टिकोण से भी प्रश्न पूछे जाते हैं और वहाँ के प्रशासनिक तौर पे भी जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमारा तीसरा ऑप्शन होगा, ये तीन हो गया यहाँ पर, ठीक, यहाँ जो है आपका तीन हो गया यहाँ पर। तो मंत्रिपरिषद विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं, बिल्कुल सही है, इसका आंसर तीनों होगा आपका, सी आंसर होगा इसका। ठीक है, संभावित आंसर। आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक सात है हमारा, अठारह का विद्रोह कहां से प्रारंभ हुआ था? याद रखिएगा साथियों, जो भी डिटेल पढ़ा होगा इसका तो बिल्कुल आंसर अभी तक लगा लिया होगा, ये बिल्कुल आसान सा आंसर है। तो आधुनिक भारत इतिहास का ये टॉपिक है और इसके भी प्रश्न हमको प्रश्न सत्र के दौरान करने को देखने को मिलेंगे, ठीक है, जो कि यूट्यूब में आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक आठ है, सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार के विषय में सही क्या है? ओके, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण का अधिकार, ओके, शिक्षण संस्थानों की स्थापना का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार बिल्कुल सही है, मदरसा बोर्ड वगैरह बनते हैं। शिक्षण संस्थाओं का प्रशासन करने का अधिकार, जी ठीक है, ये भी सही है। संविधान अल्पसंख्यक को परिभाषित करता है, संविधान अल्पसंख्यकों को परिभाषित नहीं करता है। ठीक है, तो याद रखना है एक दो तीन इसका सही होगा, इसका आंसर क्या होगा आपका, सी होगा। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, आजादी के बाद भी भारत का गवर्नर जनरल कौन बना रहा? ठीक है, तो याद रखना है लुइस माउंटबेटन जो है आजादी के बाद जो है भारत के गवर्नर जनरल बने रहे। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है, इसका आंसर ए होगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। वाईमैक्स प्रौद्योगिकी संबंधित है, याद रखिएगा संचार से संबंधित है वाईमैक्स प्रौद्योगिकी। ठीक है, संचार प्रौद्योगिकी से संबंधित यह है। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से हमारा, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? ओके, तो आपका जैव विविधता दिवस ये जो है 22 मार्च इसका डेट है। ठीक है, ठीक, ये याद रखना है, ये तो सुमेलित नहीं है, ए दिखाई दे रहा है किसी में तो ये ऐसे जा सकते हैं सीधा, अगर किसी को याद होगा तो ए और ई होगा। अब विश्व वन्य जीव दिवस जो है वो कब होता है? आपका <clears throat> तीन मार्च होता है इसका, ठीक है, ना कि इकतीस मार्च होता है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना जरूरी है। आपका जितने भी आपके विश्व के दिवस होते हैं और आपका राष्ट्रीय दिवस होते हैं, उनसे रिलेटेड प्रश्न हमेशा पूछने पूछने को मिलते हैं। तो ये प्रकृति अभी वर्तमान में है। आगे बढ़ते आइए, वर्ष 2021-22 में भारत के सकल मूल्य वर्धन में, में किस क्षेत्र का योगदान सबसे अधिक है? ओके, याद रखिएगा उद्योग क्षेत्र, इसका संभावित आंसर है। आगे बढ़ते हैं आइए, ठीक। अब मक्खन की विकृति, अगला क्वेश्चन हमारा, मक्खन की विकृति गंधता निम्न को मिलाकर रोकी जा सकती है। याद रखना है विटामिन ई जो कि टोकोफेरॉल नाम है जिसका, है ना, साइंटिफिक नेम जो है आपका, उसे मिलाकर आपका मक्खन की गंधता को कम किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय आय की किसकी परिभाषा, राष्ट्रीय आय की किसकी परिभाषा उपभोग पर आधारित है? तो याद रखना है छात्रों, प्रो फिशर जो है हमारे, है ना, वो आपके <clears throat> फिशर जो है हमारे उपभोग पर आधारित राष्ट्रीय आय की परिभाषा देते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में किस राज्य का की लिंगानुपात सबसे अधिक है? ये देखो छात्रों, सीधा सीधा 2011 जो है फेवरेट पोर्शन है, वन डे एग्जाम का सबसे फेवरेट पोर्शन जो है आपका 2011 की जनगणना, 2000 गणना, इसके बीच का अंतर, इसके बीच का जो डिफरेंस वगैरह से प्रश्न पूछे जाते हैं वो बहुत ही फेवरेट पोर्शन होता है वन डे एग्जाम का। आगे बढ़ते हैं, आइए 16 नंबर है हमारा, इंडिया स्टेट ऑफ फॉरेस्ट की रिपोर्ट 2011 के अनुसार भारत में वनों की कुल क्षेत्रफल, वन, वनों का कुल क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना है? तो याद रखिएगा आपका इक्कीस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत, ठीक है, ये होगा इसका आंसर संभावित। फिर उसके बाद एल नीनो से के संबंध में कौन सा कथन सत्य है, सत्य है? याद रखिएगा कि ये प्रशांत महासागर में जो है उत, उत, उत्पन्न होता है। विश्व भूगोल का सब ये जो है हमारा पोर्शन है, इसका डिटेल जो है आपका <clears throat> आएगा विश्व भूगोल के भी प्रश्न सत्र हमारा होगा यूट्यूब में, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो इस प्रकार याद रखना कहाँ उठता है ये, प्रशांत महासागर में, वहाँ के आसपास के देश को प्रभावित करता है। तो उसके लिए है ऑप्शन, यह अस्थायी गर्म जल धारा है, बिल्कुल सही है। इसकी उपस्थिति वहाँ के व्यापारिक पवनों को शिथिल करती, बिल्कुल सही। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, ए और बी दोनों सही है, संभावित आंसर इसका ये होगा इस प्रकार से, ठीक। अब जी सेवेंटी सेवन क्या था, ठीक है, तो जी सेवेंटी सेवन जो है विकासशील देशों का संगठन है, ठीक है। ये जो विश्व संगठन है उससे प्रश्न हमेशा वनडे एग्जाम को आपको देखने को मिलेंगे, और साथ ही याद रखिएगा मुख्य परीक्षा का भी बहुत बड़ा विषय होता है ये, ठीक है।
आगे बढ़ते आइए, अनुच्छेद 324 के संदर्भ में क्या सही है? तो चुनाव आयोग से संबंधित है ये, याद रखिएगा। पहला बोलता है निर्वाचन आयोग का अधीक्षण बिल्कुल सही है, निर्वाचन आयोग का निर्देशन बिल्कुल सही है, निर्वाचनों का संचालन ये नहीं होगा, परिसीमन आयोग द्वारा कराया जाता है, निर्वाचनों का नियंत्रण, तो ये हो जाएगा आंसर वन टू और फोर। दिख रहे हैं यहाँ पास कहीं पास आपको फोर वन और टू, ठीक है, इस टाइप से आंसर होगा फोर वन और टू, थ्री नहीं होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है हमारा, विषुव होते हैं। याद रखिएगा जब भूमध्य रेखा के ऊपर सूर्य जो है बिल्कुल सीधा होता है तो आपका दिन और रात जो है समान होता है, उस स्थिति में को क्या कहा जाता है, विषुव कहते हैं, जो कि आपका 21 मार्च एवं 23 सितंबर के समय होता है, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है। तो ये भी वर्ल्ड ज्योग्राफी का पार्ट है, ठीक है, इसके भी प्रश्न करेंगे हम साथ में, लेकिन ये आज का संभावित प्रश्न है। आइए आगे बढ़ते हैं। 21, मंगल पांडे किस रेजिमेंट के थे बताइए जी फटाक से, कहाँ है? चौंतीसवीं बंगाल नेवी इन्फेंट्री के आपके जवान थे। आगे बढ़ते हैं। 22 नंबर, वनस्पति में जाइलम उत्तरदायी होता है। जाइलम जो है वो परिवहन से उत्तरदायी, परिवहन से उत्तरदायी होता है, जैसे जल का परिवहन, ठीक है। जाइलम के बारे में भी डिटेलिंग जो है हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे अभी हम तो संभावित प्रश्न उत्तर जो है उसका इस प्रकार होगा। तेईस नंबर है, भारत में मार्च 2019 से सितंबर 2021 की अवधि में अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के सकल गैर निष्पादित अग्रिम अनुपातों का की प्रवृत्ति क्या है? याद रखिएगा ये अर्थशास्त्र का प्रश्न है जो कि आकलित कर रहा है 2019 से 21 का, वो भी किसका, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों का सकल गैर निष्पादित अग्रिम अनुपात, ठीक है। तो इसको जो है इसका आकलित आकलन होगा कुछ इस प्रकार, इसका आंसर जो हो सकता है आपका डी हो सकता है उतार चढ़ाव की स्थिति में, ठीक है। लेकिन व्यापम क्या इसका आंसर लेता है उसे हम देखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न है हमारा 24, भारत का मानक याम्योत्तर क्या है? देखिए प्रश्न जो प्रश्न जो है हमारा दूसरा वीडियो जो आपका भारत की स्थिति एवं विस्तार से जो प्रश्न कराए गए थे उसमें के प्रश्न जो है आपको सीधा सीधा दिखेगा आपका साढ़े बयासी डिग्री, जो कि I S T Indian standard time, जो कि इलाहाबाद के नैनी से है, और बहुत सारी डिटेलिंग की थी मैंने, मैंने इसमें। तो इस प्रकार की प्रवृत्ति, बस ये याम्योत्तर की जगह में जो है देशांतर लिखा है, ठीक है। तो याम्योत्तर देशांतर ये क्या है आपके सिमिलर वर्ड्स हैं जो कि आप इंग्लिश मीडियम में देख सकते हैं, लॉन्गिट्यूड से मैंने उसमें समझाया था, ठीक। तो आइए ये आपको स्लाइड में भी दिख जाएगा, यहाँ दिख रहा हूँ मैं कुछ इस प्रकार से। तो देखिए लाइन बार से कितनी सारे परीक्षाओं में ये प्रश्न उठाए गए हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, साढ़े बयासी पूर्व, पूर्वी देशांतर, ठीक है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए पच्चीस, प्रश्न क्रमांक 25 है, राष्ट्रपति का कार्यकाल पांच वर्ष है, ओके। यदि इसके पूर्व नए राष्ट्रपति का चुनाव कुछ अपरिहार्य परिस्थितियों के कारण नहीं हो पाया तब क्या होगा? देखिए भाई, देखते हैं ऑप्शन में क्या है। राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूर्ण होने पर अपना पद छोड़ देगा। याद रखिएगा राष्ट्रपति का पद जो आपका पद है वो कभी खाली नहीं होता है, ठीक है, ओके। राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूर्ण हो जाने के बाद भी तब तक पद धारण करता रहेगा जब तक उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर सक, आपका मतलब कर नहीं लेता। ये वाला बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद ग्रहण करेगा, अरे जब वो त्याग पत्र देगा या उनकी अपरिहार्य कारण से मृत्यु हो जाए या कुछ है तब वो होगा, ठीक है। उसकी डिटेलिंग <laughs> जो कुछ इस प्रकार से है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी संभावित आंसर। आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न क्रमांक 26 है। विनिर्माण उद्योग महत्वपूर्ण है क्योंकि ये द्वितीयक एवं तृतीयक सेवाओं में रोजगार उपलब्ध कराते हैं, बिल्कुल सही, ठीक है। विनिर्माण और आपका विनिर्माण जो है वो द्वितीयक क्षेत्र का पार्ट है, ठीक, जो अर्थशास्त्र में हम देखते हैं, ठीक। तो उसके बाद है निर्मित वस्तुओं का निर्यात वाणिज्यिक व्यापार को बढ़ाता है, ठीक, सही है। क्षेत्रीय अस-, असमानताओं को कम करता है, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, तीनों, ठीक, इसका आपका संभावित आंसर। अगला है हमारा साइमन कमीशन भारत कब आया? साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 में आया भारत में, लेकिन इसका गठन कब हुआ तो नवंबर याद रखना है आपका 1927। ये जो है आपका कौन सा पोर्शन है, गठन से, ठीक है। थोड़ा डिटेल कर लेते हैं, लेकिन याद रखिएगा आपका गठन इस समय हुआ था और भारत इस समय आया था, ठीक। साइमन गो बैक के नारे लगाए गए थे। भारत के केंद्रीय सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की शुरुआत की गई, ठीक है। ये जो है आपका एक्सेप्शनल प्रश्न है, ठीक है। इसका आंसर क्या लेता है, इसके ऊपर 2015 का रेशो है जो है ये आवास योजना का ग्रामीण का, लेकिन यहाँ जो है 2015 बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसमें जो है रिस्क नहीं ले सकते। अभी आप हम क्या आंसर लेते हैं इसका देखेंगे, आगे बढ़ते हैं। आइए 29 है, पृथ्वी घूमने में एक मिनट का समय लेती है, ठीक है, सॉरी एक मिनट का समय लेती है, ओके, एक मिनट का समय लेती है, ये प्रश्न थोड़ा सा गड़बड़ है, ठीक। घूमने में जो है आपका यहाँ पास होगा आपका पृथ्वी घूमने में आपका देशांतरी रेखा को तय करने में आपका कितना समय लेती है, एक देशांतर रेखा को पूर्ण करने में कितना समय लेती है, इस प्रकार का प्रश्न है। टाइपिंग में यहाँ पर मिस्टेक है तो क्षमा चाहूंगा इसके लिए मैं, लेकिन याद रखिएगा कि ये रही पृथ्वी, ठीक है, इस प्रकार डिटेल भी कर देता हूं इसका ये, और ये रही आपकी लॉन्गिट्यूड लाइंस जिसे कि देशांतरी रेखा कहते हैं। ये पूर्व यहाँ आपका ग्रीनविच है, इसके पीछे ये पश्चिम है और इधर ये पूर्वी पूर्वी एरिया है आपका किसका, देशांतरी रेखाओं का। और ये जो दिख रहा है ये बीच में लाइन, इसको अगर घूमने में, घूर्णन करने में पृथ्वी जो है वो पूर्व की तरफ घूमती है, घूमने में एक मिनट का सॉरी आपका चार मिनट का समय लेती है, जो कि इसका आंसर होगा, ठीक है। इसका डिटेल भी मैंने किया है पिछले वीडियो में, तो यहाँ देख सकते हैं आप कुछ इस प्रकार से ये वाले पोर्शन में आपको देखने को मिलेगा कि चार मिनट का समय लगेगा। अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के परिदृश्य से इसको डिटेल किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक तीस है, देखिए ये साइंस का क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसका आंसर जो है आपका डी होना चाहिए, ठीक है। एक्सपर्ट्स की सलाह से इसे कुछ इस प्रकार से समझा गया, लेकिन व्यापम क्या उत्तर लेता है उसके ऊपर हम ध्यान देंगे, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। इकतीस है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में अंग्रेजों द्वारा निर्मित पहला किला था? याद रखिएगा फोर्ट सेंट जॉर्ज जो कि आपका तमिलनाडु में चेन्नई में स्थित है, ये बीस का आंसर होगा, ठीक है। इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं, पहला किला था। बत्तीस, किस अधिनियम को ब्लैक बिल के नाम से जाना जाता है? बिना दलील, बिना वकील और बिना अपील, काला कानून रॉलेट एक्ट को कहा जाता है। तो ये प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे किसमें? प्रश्न श्रृंखला में, ठीक है, जब इतिहास के प्रश्न कराए जाएंगे तब, ठीक। तो ये हो गया आपका तैंतीस नंबर, भारत के औद्योगिक उत्पादन के सूचकांक में कोर सेक्टर के उत्पादन का भार क्या रहा है, ठीक है। तो इसका जो है प्रश्न कुछ आंसर जो है सी इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है, ये संभावित उत्तर है, ठीक है। ये रहा हमारा अगला प्रश्न चौंतीस, दो या दो या नहीं होगा, यहाँ क्या होगा? दो या दो से अधिक होगा, ठीक है। अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना के विषय में सही क्या है? ओके, संसद विधि द्वारा दो या दो, दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना करेगी, ओके सही है, ठीक है। जैसे कि आपका केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार और आपका कलकत्ता हाई कोर्ट के तहत जो है वो जाते हैं अपना कुछ भी कार्य कराने। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श पर एक आदेश द्वारा दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो क्या होगा आंसर? ए, ठीक है, एक ही सही है। तो इस प्रकार से यहाँ स्लाइड कंप्लीट हो गई है। तो इस प्रकार से याद रखिएगा छात्रों, हमारा ये जो विश्लेषण सत्र है वो समाप्त होता है। आशा करता हूँ आप सारी चीज़ें समझे होंगे अच्छे तरीके से और जो प्रश्न नया दिखा होगा उसे आप मेमोराइज करे होंगे। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद।